हेलो फ्रेंड्स, EXCEL की इस वीडियो सीरीज में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में सीखने वाले हैं Data Validation in Excel. दोस्तों Data Validation एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फंक्शन है जो आपके वर्क को बहुत ही स्मार्ट बनाता है। दोस्तों कई बार हम वर्क करते हैं, जैसे यहाँ पर बहुत सारे क्लाइंट का नाम मैंने लिख रखा है और मैं इनका mobile नंबर यहाँ पर टाइप करना चाहता हूँ। दोस्तों कई बार जब mobile नंबर टाइप करते हैं तो कई बार नाइन डिजिट ही आ जाता है, कई बार ग्यारह भी हो जाता है जल्दी में टाइप करने में। तो ऐसा हम क्या करें कि अगर हम नाइन टेन डिजिट से कम नंबर डालते हैं या ज़्यादा डालते हैं तो हमें वो मना कर देता है। तो ये हमारे वर्क को बहुत ही आसान बनाया। कैसे करेंगे? तो दोस्तों सबसे पहले आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है mobile नंबर का जितना भी कॉलम ऊपर सेलेक्ट करना है। फिर आपको जाना है डेटा पे। जैसे आप डेटा पे जाओगे तो आपको यहाँ मिलेगा Data Validation का ऑप्शन, इस पर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा। तो इसमें आपको लेना है टेक्स्ट लेंथ। लेंथ मतलब होता है लंबाई। तो टेक्स्ट लेंथ पे क्लिक करोगे और यहाँ पे आपको करना है इक्वल टू, इक्वल टू मतलब लेंथ कितना रखना आपको, टेन डिजिट ही रखना है। और आप चाहो तो यहाँ पर एरर अलर्ट में यहाँ पर इक्वल टू और टेन डिजिट लेंथ ही लेना है, क्योंकि ये mobile नंबर दस अंकों का होता है। फिर आपको यहाँ पर कोई मैसेज लिखना तो आप एरर अलर्ट में जा सकते हो, आप यहाँ लिख सकते हो अटेंशन प्लीज़, मैंने यहाँ लिख दिया हेडिंग में अटेंशन प्लीज़। और आप मैसेज में लिख सकते हो please check your mobile number, check your mobile number, अपना mobile नंबर को चेक कीजिए, दैट इज़ टेन डिजिट होना चाहिए, that should be ten digit, मैंने यहाँ लिख दिया। ये मैसेज आपको वहाँ पर शो करेगा। जैसे मैं यहाँ पर ओके किया, जैसे ओके किया तो ये कंप्लीट हो गया। अगर मैं यहाँ पर कोई mobile नंबर टाइप करता हूँ one two three four five six seven eight nine ten, तो टेन तक तो ठीक है, लेकिन जैसे मैं गलती से one two three four five six seven eight nine digit में प्रेस करता हूँ तो मेरे पास एक मैसेज शो होगा, शो होगा कि attention please, please check your mobile number, that should be ten digit, दस नंबर का होना चाहिए, दस नंबर का होना चाहिए, आपको दिख जाएगा। तो यहाँ पर इसको क्या करना है, कैंसिल करना है, क्योंकि ये नाइन नंबर होगा तो एक्सेप्ट नहीं करेगा। तो ऐसा आप समझ चुके हो। अब इस तरह दोस्तों यहाँ पर डेट ऑफ अपॉइंटमेंट है कि अगर कोई अपॉइंटमेंट है उसको हम देना चाहते हैं, इसमें भी validation लगाना चाहते हैं कि मान लीजिए अपॉइंटमेंट डेट है पंद्रह अप्रैल से लेकर इक्कीस अप्रैल तक, तो इसके लिए क्या करना है, सबसे पहले यहाँ सेलेक्ट करेंगे, आपको जाना है Data Validation में और यहाँ पर हम जाके यहाँ पे आपको डेट का फंक्शन सेलेक्ट करना है और यहाँ बिटवीन सेलेक्ट है। जैसे आपको जो अपॉइंटमेंट डेट है वो है बारह, मान लीजिए कि अभी चल रहा है बारह मार्च से कर रहा हूँ, बारह मार्च दो हज़ार चौबीस से लेकर पंद्रह मार्च दो हज़ार चौबीस तक ही हम अपॉइंटमेंट हम देंगे। तो आप चाहो तो यहाँ पर सेट कर सकते हो डेट इज एरर, मैंने एरर लिख दिया, only appointment date is only, यहाँ लिख दिया मैसेज बिटवीन fifteen March 2024 to sixteen twenty one March 2024 यहाँ लिख दिया, ओके किया। अब जैसे कोई डेट ऑफ अपॉइंटमेंट आता है, जैसे मैंने यहाँ लिख दिया तेरह मार्च 2024, तो ये एक्सेप्ट कर लेगा। लेकिन जैसे मैं अलग डेट लिखूंगा, जैसे मैंने लिख दिया 25 मार्च 2024, तो यह मना कर देगा। लिखा है date is error, appointment date is only between 15 March to 21 March 2024। तो आप देख सकते हो कि आपके काम को कितना आसान बन, बनाता है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट जरूर करें और दोस्तों के साथ शेयर करें।